अगले कॉलर हैं बल्देव जी स्वागत है आपका जी नमस्कार सर जैहिंद बल्देव जी आपका स्वागत है बताई क्या सेवा की जाए जी आपको आदाब जैहिंद कितनी उमर है उसकी उमर है लगब जी चालिज क्या सब्सक्राइब किसी की भी मास्पेशियों में कमजोरी आती हो तो याद रखें कि एक नस्का लें अलसी को फल कासा भून कर पॉडर बना लें अलसी अलसी को पॉडर बना लें अलसी लें तकरीबन चार सो ग्राम इसको साफ सूप करें हलका साबून कर पॉडर बना लें और खशखाश लें सो ग्राम इसको खुब बारिक किसी तरह पीश लें किसी भी तरह इसको खुब बारिक करना है किस तरह करना है आप देख लें ना बहुत बारिक होती है खशखाश सो ग्राम और ये आपका इलाची आती है बड़ी वाली या काली इलाची कहें या बड़ी वाली दो इलाची आती है एक छोटी जो हरी कहलाती है एक बड़ी ये लें पचास ग्राम अल्ची प्चारसो ग्राम खशखास सो ग्राम और बड़ी इलाची पचास ग्राम इन सब का पौडर बना ले और ये एक चम्मच खाना है आपको रोजाना सुबे और इसमें एक चुटकी से दो चुटकी खाने का सोरी एक चुटकी से दो चुटकी गौंद सिया गौंद सिया एक चम्मच में मिला के सुबा नाचते के बाद और रात को खाने के बाद बाद दूद के साथ खाना है और दो टाइम खाना है यह आप शुरू करें और हर महीने दो महीने में हमें रिपोर्ट करते रहें डॉक्टर की दवा भी न छोड़ें और इसके लिए दुआ भी करें और मैं भी इस बच्चे के लिए दुआ करूँ महराश्ट्र से हैं हम सुन रहे हैं अब बताते रहे हैं अब कमजोरी है पेट में गर्मी रहती है कभी कभी चक्र भी आते हैं चीक है और परों में दर्द आएं चीक ठीक जो चक्कर आते हैं उसके लिए ऐसे बैठे सीधा समझा दीजेओना अगर वो देख रहे हैं तो बहुत अच्छा है ये exercise मेरी तरह करें तीन मिनेट सुबा पूरे दिन में तीन मिनटी exercise होनी चाहिए सुबा से स्वाय से शाम तक में और ऐसे देखिए पूरी तरह इसे और ऐसे ये एकसरसाइज भी तीन मिनट पूरे दिन में एक साथ कोई नी कर सकता एक एक मिनट करके करें आदा आदा मिनट करें करें लेकिन पूरे दिन में छे मिनट हो जानी चाहिए तो अगर दस से पंदा दिन करेंगे चक्कर उनके चले जाने चाहिए हैं, ढूड़ेंगे आप कहां गए चक्कर, अब पेट की गर्मी, पैरों में दर्थ, और कमजोरी है, इन तीनों का एक इलाज बताता हूँ, सौफ, सौट, जीरा, तीन चीज़ें, आपके किचन में मिल जाती हैं, सौफ, सौट, जीरा, अजवाएं, धनिया, मेथी, ये च्छे चीज़ों का पॉडर बनाएं, और ये एक चमश सुबा, खाने से पहले खाएं, और एक आता है, नमक, जैतून, ये असली लेना, ये नकली बहुत मिलता है, एक चुटकी, नमक, झैतुन, दो गिलास पानी मिला कर, और ये जो छैज़ों का पॉडर है, ये पिला दीजे, अपनी पतनी को, और खिला दीजे, और ये दो गिलास पानी पिला दीजे, दिनमें एक बार, ये जाज़ जा दे दो बार, बस, पेटके के लिए, लीवर के लिए, आतों के लिए, मैदे के लिए, यह बहुत अच्छा नसखा है, अब बचा जोडों का दर्द, एक आता है, गौन सिया, काला गौन्द है, यह नकली बहुत मिलता है, असली लेना आपकी जिम्मादरी एस असली लेकर 100 g भी असली मिल गया नकली बहुत मिलता है तो अदा गिराम सुबा अदा गिराम शाम दूद के साथ अब इन्हें आदा अदा गिराम किला दें असली लेना ज़लूरी कड़वा बहुत होता है यह raw material है इसको पाउडर बनाना पड़ेगा और इस इसतमाल आप क कर सकते हैं ऐसके महरा जी स्वागत है आपका अजी नमस्कार जी डॉक्टर साफ से बात करने जरा मैंने दवाई बंगवाई हुई है जी बात हो रही है मिश्रा जी बताई तो जैहिन स्वागत जी, डॉक्सरा मेरे को ने क्रिटिन प्रॉब्लम है थोड़ी, जून में चेक कर आया था, 1.28 था चीक है तो मैंने आपके इदर फोन किया है, तो उन्होंने मेरे को ये गॉन पुरिंगा और ये जैतुन का सिरका भेजा है तो वो सिरका दो टाइम पीना है, गरम पानी में, और ये गॉन पुरिंगा बलते दो चुटकी खाना है दो टाइम ठीक है हलो जी, जी, मैं सुन रहा हूँ, आप अपनी बात पूरी कीज़े, फिर मैं जवाब दूँगा हाँ जी, और अब भी मेरे स्पाइन में प्रॉब्लम जो गैप हो गया सा थोड़ा सा, वो बहुत दर्द हो रहा है थो थोड़े दिन से ठीक है तो मेरे को ये बता दीजिए क्रिटिन प्रॉब्लम के लिए कितने दिन खाना है और कैसा रहेगा और कुछ खाना है बता दीजिए मेरे को ठीक है जी देखी ये तो आप एक एक चमच पानी मिला कर लें और एक नुसका जो मैं बताता हूँ अक्सर पता नहीं आपने लिखा नहीं तो लिख लीजे इस्प्लीन के लिए हो या किडनी के लिए हो पेट के लिए हो एसीडिटी कब्स और क्रेटिनाइन के लिए लीवर के लिए इस सब में काम आता है ये लिख जरूर ले अलसी तो आप जानते हैं अलसी को हलका सा भून ले हलका सा भून कर अलसी को और पॉडर बना के रख ले और यह जो आपका यह है ना गौन्द मॉरिंगा आपके पास आ गया तो वो एक दो चुटकी एक चमच अलसी में मिला कर पानी के साथ ले लिया करें और इनमें दो वार ले सकते हैं यह निसका अच्छा है आपके इन सब बिमारियों के लिए लेकिन आपको लेना चाहिए था नमक जैतून नमक जैतून एक चुटकी दो गिलास पानी मिला कर अगर अलसी का जो कौडर मैंने अभी आपको बनाने को बताया है वो आदा या एक चमच ले एक चमच अलसी और एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी मिला कर रोजाना कम असकम एक बार ज्यादे ज्यादे दो बार ले तो आपको पूरा फाइदा मुमकिन है स्पाइन गैप देखे वो स्पाइन में अगर दर्द है और किचाओ है कमर की रीद की हड़ी में कहीं तकलीफ है तो वो तो गौनसिया आप जानते हैं गौनसिया अगर आपके पास है यह नहीं है तो मगाले असली आधा आधा गिराम दो बार खाने के पश्चाथ बाद में पानी से या कम चर्वी के दूस से लेने से चाहे हमारे स्पाइन में तकलीव हो यानि कमर के डिस में या घुटने में हो पटों में हो मौन्धे में हो कहीं भी अगर किसी को कुछ तकलीफ लगती हो तो यह आप गॉंस या असली अगर आधा आधा गिराम इस्तेमाल करते हैं तो फाइदा मुम्किन है सुनीता जी है अगली कॉलर स्वागत है आपका नमस्कार मैं स्वागत है सुनीता जी का जैहिन हम मिला के गरम कर सकते है इनको mix करके गरम कर सकते हैं, गरम करके ठंडा करने, तो यह और अच्छा हो जाता है, और तरीका असली यही है, आपकी तबियत घुट्टों में दाद कैसा है? मैम जवाब दीजिए, आप टीवी सुन रहे हैं, मैंने आपको दिखी जवाब दिया, और टीवी सुनने वालों से हमारी बात में पॉब्लम आती है, वो टीवी का तरफ उनका दिमाग रहता है, तो हमारी बात पर तबज्ज़ नहीं दे पाते हैं, और क्यूंकि उनके टीवी की आवाज हमें आती है, तो हमें भी दो दो आवाज आती है, इसलिए हमें थोड़ी सी परिशानी होती है, माफ की जगाँ, तो वो आप इस्तमाल करें, आपने कुछ तबियत भी नहीं बताई अपनी, यूट्यूब पर और फेस्बुक पर मेरे नस्खजात मौजूद हैं, हकीम सुलिमान नाम से अगर आप सच करेंगे तो मेरा पेज खुल जाता है, और आपको रोज आना दो चार नस्खे मेरी तरफ से पहुंचते हैं, आपको जो नस्खा चाहिए, आपको रोज मिलेगा और आप अगर इसको लाइक और सब्सक्राइब कर लें, तो जिंदगी ब बात कर रहें, यह सब यूट्यूब पर पहुंच जाते हैं, आप अपनी बात्चीत भी सुन सकते हैं, ताके आपको फाइदा हो सकते हैं। साइनस की बाबलम है। साइनस की बाबलम है। साइनस की बाबलम के लिए छह सथ महीना इलाज करने को तयार रहना चाहिए। अपनी दवाइं भी खाते रहें लेकिन सपिस्तान उन्नाब अलसी तीन चीज़ें सो सो ग्राम खरीदें यानि सो सो ग्राम मेरा मतलब नहीं है इस रेशो से बनानी है दवा आप दो दो सो ग्राम भी ले सकते हैं लेशो ये होना चाहिए सो सो ग्राम लें सपिस्तान उन्नाब अजसी उनना आपकी गुटली निकाल दें और तीज किराम आपके किचान में पीपले लें गरम मसालों में पीपला मूल जिसे कहते हैं इसमें मिलाकर पौडर बनाएं एक चमश सुबा एक चमश शाम गरम पानी के साथ इस्तमाल करें और ये ठंडी चीज़ां खटी चीज़ा तो आपको फाइदा होना मुम्किन है वैसे तो मार्किट में बहुत सारे टेस्ट उपलब्ध हो चुके हैं अब वैक्ति को कोई बिमारी होती है तो वह टेस्ट कराता है लेकिन हमने ये बात कहीं पर सुनी है कि जो हमारा यूरिन है अगर उसका भी कलर चेंज होता है तो सम बिल्दा देखो कुछी जमाने में सिर्फ पेशाब से या पौटी को देखकर या कफ को देखकर बलगम को देखकर यह पहचान होती थी और एक माहिर तिप जो यानि हकीम या वैद होते थे बस उन्होंने उस पर एक नजर डाली और सारे टेस्ट हो गए और आज भी यह है कि पेशाब के या लैट्रीन के कलर बद्बू और कफ को देखकर कोई भी जो ऐसा हकीम या वैद है जो जिसने किसी बड़े हकीम की खिदमत की है उससे यह तजर्बा आज भी है तो यह सही बात है कि अगर पेशाब में जाग आ रहे है तो हुश्यार हो जाना चाहिए जादा जाग आ रहे है पेशाब गाढ़ा आ रहा है तो हुश्यार हो जाना चाहिए पेशाब पीला आ रहा है तो हुश्यार हो जाना चाहिए और पेशाब सुर्खी माई, लाली माई लिये हुए आ रहा है तो बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन तो इसमें क्या होता है कि कुछ जरूरी चीजें पिशाब के रास्ते लीक होने लगती है तो उसमें बहुत सी चीजें हो सकती हैं उसे कलर और उसके गाड़े पन पर डिपेंड रहता है तो अब तो बाकई बहुत तरह के टेस्ट चल पड़े हैं लेकिन किसी जमाने में बस यही था और इसी से सारी बीमारियों की शिनाक्त होती थी इन्फेक्शन का मतलब होता है पिशाब बहुत तीला और किड्नी फंक्शन जब खराब होता है और प्रोटीन जाने लगती है तो सुरुखी माईल हो जाता है लाली माँ उसमें होती है और सिर्फ प्रोटीन हो और इन्फेक्शन ना हो तो जाग वाला पिशाब आता है यह सब पहचान है जो पुरानी है सो साल पहले और अब सब टेस्ट आ गए हैं वो टेस्ट भी अच्छे हैं लेकिन हकीम और वैद पहले कभी टेस्ट नहीं कराते थे और मैंने तो अपनी जिन्दगी में बहुत से टेस्ट कभी नहीं कराए और मैं अगर चाहूं तो मैं अगर टेस्ट कराने लगूं तो इस कदर उसका कमिशन मिलता है चालिस परसेंट और क्योंकि मेरे साथ तो करोड़ों लोग जुड़े वे हैं अगर मैं करोड़ों टेस्ट करा लूँ तो आप समझना कि करोड़ों रूपे मुझे उसके कमिशन के लिजे दलाली के लिजे इन सब के आने लगे लेकिन मैंने आज तक दलाली का कोई पैसा इस् जे नमस्कार मेरे आपसे दोस्ट स्वाल थे हमम मेरे माताजी ने चार- पांक साल प dispbank मेहं डाली जिए सीर में, जौब विंदम के रेड़ रिशेज हो गया सीर में गर्मे के टाइब मे उन पर आखों में बहारी ऌठर गॉर शिर में दर्द रहता है और सर दूसरा स्वाल है कि मेरी उम्र 16 साल है और सर ये मेरे हतेली बहुत गरम रहती है और सर आखों के सामने बद्दे टाइब आजाते हैं काले बद्दे माता जी के लिए गौन मौरिंगा सफेद खरीदें और नारियल पानी के साथ एक गिराम रोजाना एक बार दिया गरें उनकी परिशानी अच्छी होना मुम्किन है गौन मौरिंगा सफेद असली लें तब ही आपको फाइदा मुम्किन है और आप गाजर का अगर वक्त हो तो गाजर का एक गिलास जूस और अगर गाजर ना हो या मिलना मुश्किल हो ऐसी जगाएं जहां गाजर नहीं मिलती तो सौफ तो आप जानते हैं तीन चमश सौफ एक गिलास पानी में उबा लें आदा पानी जलने दें जब आदा रे जा इसे च्छान कर इसमें आप एक गिराम गौन मौरिंगा सफेद मिलाकर रोजाना पी लिया करें आपको भी फाइदा होना मुम्किन है